Jharkhand में नियुक्तियाँ हमेशा विवादों में रही हैं, परीक्षाएँ हमेशा विवादों में रही हैं और परिणाम भी विवादों में रहे हैं। एक बार फिर से विवाद इसलिए हो रहा है क्योंकि JEE के जो अभ्यर्थी हैं, जब उन्होंने सफलता हासिल की काफी लंबी जद्दोजहद के बाद और उन्हें नियुक्ति पत्र उनके हाथ में जब आया तो उनकी आँखों से आँसू छलक आए कि अब उनकी सारी परेशानियाँ दूर होंगी, अब वो बेरोजगार से रोजगार पा रहे हैं। लेकिन अभी भी तीन महीने हो गए हैं, अभी भी वो निराश हैं, उस नियुक्ति पत्र को देख रहे हैं और सरकार से सरकार की तरफ उम्मीद भरी नजरें वो टिकाए हुए हैं कि आखिर उन्हें नियुक्ति पत्र जब मिल गया है तो उन्हें ज्वाइनिंग कब मिलेगी, कब उनकी पोस्टिंग होगी। अब तक उनकी पोस्टिंग नहीं हुई है। अब जब आचार संहिता खत्म हो गया है तो सरकार से वो सवाल कर रहे हैं कि क्यों उन्हें नियुक्ति नहीं दी जा रही, सिर्फ पत्र हाथ में थमा दिया गया है, उन्हें ज्वाइनिंग क्यों नहीं दी जा रही, क्या अभी भी उनका भविष्य सुरक्षित नहीं है, अभी भी कुछ इबट है। इन तमाम सवालों को लेकर अब वो लाल मरांडी ने भी इसे लेकर सोशल मीडिया पर पोस्ट किया है। करिश्मा भी हमारे साथ जुड़ी हुई है। करिश्मा, ये नई बात नहीं है Jharkhand के लिए, लेकिन अब जब नियुक्ति पत्र हाथ लग गया है, अभी भी इंतजार कर रहे हैं, आखिर क्यों देर हो रहा है?
जी आसिया, Jharkhand का ये दुर्भाग्य रहा है कि जितनी भी नियुक्ति प्रक्रिया रहती है वो विवादों में ही चली जाती है। लेकिन JEE के अभ्यर्थी कई बार परीक्षा दिए, कई बार परीक्षा को रद्द किया गया, आखिरकार उन्हें नियुक्ति पत्र मिला। उसके बाद अभ्यर्थी काफी खुश थे। मैं खुद अभ्यर्थियों से लगातार बातचीत कर रही थी तो उनका स्पष्ट रूप से यही कहना था कि उन्हें अब नियुक्ति पत्र मिल गया है, यानी कि उनका जो सपना है वो पूरा होने वाला है। लेकिन तीन महीने बीत गए हैं, यानी कि सात मार्च को मुख्यमंत्री champai soren ने विभिन्न विभागों के जितने भी अभ्यर्थी है उनके बीच नियुक्ति पत्र का वितरण किया था, जिसमें चौबीस अभ्यर्थी शामिल थे। और अगर हम लोग कन्या अभियंता की बात करेंगे आसिया, तो 1268 अभ्यर्थी शामिल थे। अब अभ्यर्थी लगातार सवाल पूछ रहे हैं कि आखिर उनकी पोस्टिंग कब होगी, क्योंकि अभ्यर्थी इससे पहले परीक्षा दे रहे थे, लेकिन परिणाम जब सामने आया तो अभ्यर्थी खुश थे कि आज नहीं तो कल उन्हें नियुक्ति पत्र मिलेगा। लेकिन अब नियुक्ति पत्र मिला है, ज्वाइनिंग नहीं हुई है और ज्वाइनिंग हो, नहीं होने की वजह से वेतन का भुगतान भी नहीं हो पा रहा है। और कई ऐसे अभ्यर्थी है आसिया जो आर्थिक रूप से बहुत कमजोर है, और कई ऐसे अभ्यर्थी है जो तैयारी कर रहे थे, परीक्षा भी दिए थे, लेकिन अन्य फील्ड में भी वो जॉब कर रहे थे, वो काम कर रहे थे ताकि घर में दो तीन पैसे आ जाए और वो घर चला सके। लेकिन जब उन्हें नियुक्ति पत्र मिला तो वो उस जॉब को छोड़ दिए, उस काम को छोड़ दिए, और सिर्फ इस आस में कि आज नहीं तो कल उन्हें नौकरी मिल जाएगी, आज नहीं तो कल उन्हें ज्वाइनिंग मिल जाएगी। लेकिन अब तक ज्वाइनिंग नहीं हुई है। तो अभ्यर्थी सिर्फ यही सवाल पूछ रहे हैं कि आखिर कब तक। क्यों
तो करिश्मा, क्या कोई टेक्निकल अड़चन है या फिर सरकार इस ओर ध्यान नहीं, नहीं दे पा रही?
जी आसिया, सात मार्च को जब अभ्यर्थियों के बीच नियुक्ति पत्र का वितरण किया गया था और सात मार्च के बाद यानी कि दस दिनों के बाद आचार संहिता लागू हो गया था, जिस वजह से कई अभ्यर्थियों का ज्वाइनिंग नहीं हो पाया था। अब शायद तमाम चीजों को देखा जा रहा है, ज्वाइनिंग हो सकती है, लेकिन जो अभ्यर्थी है वो अपना दर्द लगातार बताते हुए नजर आ रहे हैं कि हम लोग तो इंतजार कर रहे थे, लेकिन अब तीन महीने बीत गए हैं और तीन महीने के बाद भी अभी तक ऐसा कोई नोटिफिकेशन नहीं आ रहा है उनके ज्वाइनिंग को लेकर। तो अभ्यर्थी सिर्फ यही पूछ रहे हैं कि पहले तो हम लोग आंदोलन करते थे, आपको याद होगा आसिया कि जब पहली बार जो एक अभ्यर्थी एग्जाम दिए थे तो पेपर लीक का मामला सामने आ गया था, दूसरी बार परीक्षा दिए तो niyojanniti रद्द होने की वजह से परीक्षा रद्द कर दी गई। अब जब अभ्यर्थी एग्जाम दिए हैं तो नियुक्ति पत्र मिला, उसके बाद ज्वाइनिंग नहीं हो रहा है। तो अब अभ्यर्थी सवाल पूछ रहे हैं। आपने सही कहा कि bjp के जो प्रदेश अध्यक्ष है बाबूलाल मरांडी, उन्होंने ट्वीट किया और एक खास बात का उन्होंने जिक्र किया है, हम अपने दर्शकों को सुनाएंगे आसिया कि उन्होंने एक्स पर एक मुद्दा उठाया। उन्होंने लिखा है कि नगर विकास विभाग में नियुक्ति के लिए अभ्यर्थियों ने अपनी कड़ी मेहनत से परीक्षा उत्तीर्ण की। मुख्यमंत्री champai soren ने मार्च में नियुक्ति पत्र देते समय अपने पोस्टर थमाकर खूब वाहवाही भी बटोरी। अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र मिले तीन महीने से ज्यादा बीत चुके हैं, लेकिन उन्हें अब तक पद स्थापना नहीं मिली है। एक तो नियुक्ति का विज्ञापन नहीं आता, अगर विज्ञापन आया है तो परीक्षा नहीं, परीक्षा हुई है तो नियुक्ति नहीं, नियुक्ति हुई तो पदस्थापना नहीं। आखिर युवा किस हद तक संघर्ष करे। तो यहाँ पर बाबूलाल मरांडी ने भी ट्वीट किया और ये कहा है कि पहले नियुक्ति नहीं होती है, जब नियुक्ति होती है तो उसके बाद यहाँ पर ज्वाइनिंग नहीं होती है, तो अभ्यर्थी कितना संघर्ष करेंगे राज्य में। क्योंकि आपने देखा होगा आसिया कि झारखंड में हमेशा से ये ऐसा देखने को मिलता है कि हर एक नियुक्ति प्रक्रिया विवादों में ही चली जाती है, कभी कोर्ट तक।
लेकिन इस बार अब देखिए दो चार महीने में करिश्मा यहाँ विधानसभा के चुनाव भी होने हैं, तो ऐसे में सरकार भी ये जोखिम नहीं उठाना चाहेगी। तो ये उम्मीद करें कि जब न्यूज़ 22Scope इस मुद्दे को उठा रहा है तो सरकार तक इसकी आवाज जाएगी और जल्द ही इनकी पदस्थापना होगी।
जी, जाहिर तौर पर देखिए आसिया, अब आने वाले समय में विधानसभा का चुनाव है और सरकार की ओर से ये कोशिश की जाएगी, क्योंकि युवाओं की लंबी फौज है और सरकार को भी पता है कि युवाओं की भागीदारी जो चुनाव में होती है वो काफी अहम होती है। तो यहाँ पर champai soren यानी कि राज्य के मुख्यमंत्री और सरकार ये बिल्कुल नहीं चाहेगी कि युवाओं को नाराज करे और सरकार की ओर से ये कोशिश की जा रही है, क्योंकि आपने देखा होगा कि जब से राज्य के मुख्यमंत्री champai soren बने हैं तब से वो नियुक्ति पत्र का वितरण कर रहे हैं, कई योजना का वो शिलान्यास कर रहे हैं और राज्यवासियों को, युवा को ये बताने और समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि सरकार उनके हित में काम कर रही है। हाँ, ऊपर नीचे थोड़ा बहुत हो जाता है लेकिन सरकार उसको भी देख रही है। तो हमारी कोशिश भी आसिया यही है कि जितने भी अभ्यर्थी परेशान हैं और अपनी आवाज सरकार तक नहीं पहुंचा पा रहे हैं, तो हम लोग उन तक यानी कि सरकार तक उनकी आवाज पहुंचा पाए कि अभ्यर्थी कितने परेशान हैं, आर्थिक रूप से कमजोर भी हो गए हैं, क्योंकि कई ऐसे अभ्यर्थी हैं जो तैयारी करते करते जॉब कर रहे थे अन्य क्षेत्रों में और जब उन्हें नियुक्ति पत्र मिला तो अन्य जगहों से वो वापस अपने राज्य लौटे और सिर्फ यही उम्मीद से कि उन्हें नियुक्ति पत्र मिला है तो आज नहीं तो कल ज्वाइनिंग होगी, लेकिन तीन महीने बीत गए हैं, ज्वाइनिंग नहीं हुई है और ज्वाइनिंग नहीं हुई है तो वेतन का भुगतान भी नहीं हो पा रहा है, तो अभ्यर्थी परेशान है आसिया।
चलिए, तो इस परेशानी का हल सरकार को निकालना होगा और ये परेशानी बहुत बड़ी है। देखिए, तीन बार जब परीक्षाएं रद्द होती रही और तीसरी बार में जब उन्हें सफलता मिली, उन्हें नियुक्ति पत्र मिला, तब वो आश्वस्त हो गए कि अब उनकी तमाम परेशानी खत्म होगी। लेकिन नियुक्ति पत्र तो हाथ में है, लेकिन उनकी पदस्थापना नहीं हुई, ज्वाइनिंग नहीं हुई, जिसकी वजह से अब अभ्यर्थी परेशान है। जो सफल अभ्यर्थी हैं, तो अब सरकार को देखना होगा कि झारखंड पर जो ये दाग लग रहा है बार बार नियुक्तियों को लेकर, रोजगार को लेकर, इसे दूर करना होगा, क्योंकि आने वाले दिनों में विधानसभा का चुनाव भी होना है, तो सरकार की कहीं किरकिरी ना हो जाए, इसका ध्यान भी रखना होगा। बहरहाल न्यूज बाइस्कोप में इतना ही, लेकिन खबरों के लिए आप बने रहिए हमारे साथ।